अस्सलाम welcome to Shinaya news. उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। uk की इंतहाई अहम तरीन अपडेट लेके आप लोगों के लिए हाजिर हुए हैं। तो रिक्वेस्ट यही है कि वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। तो चलिए टाइम को वेस्ट किए बगैर बढ़ते हैं आज की अहम तरीन अपडेट की जानिब। तो जर्मनी ने 23 मई से यानी कि आज से बरतानी शहरियों के लिए मुल्क में दाखिले पर पाबंदी लगा दी है। गैर मुल्की मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक बरतानिया से सिर्फ जर्मन शहरी या क़याम की इजाज़त रखने वाले ही जर्मनी जा सकेंगे। जर्मन शहरी को शरीक हयात 18 बरस से कम उम्र बच्चों के हमरा दाखिले की इजाज़त होगी। हंगामी बुनियादों पर फलाई काम और गम में शिरकत के लिए जाने वालों को भी इजाज़त होगी। मनफी कोरोना टेस्ट की रिपोर्ट के बावजूद दो हफ्ते क्वारंटाइन में रहना होगा। जर्मनी ऐसी सोच रखता है कि बरतानिया को वायरस की हियत में तब्दीली वाला मुल्क करार दिया जाए। अमराज पर तहकीक के जर्मन कौमी अदारे ने ये बात जुम्मा 21 नवंबर को कही। हुकूमत अपने कौमी अदारे की सिफारिश की रोशनी में अतवार 23 मई को बरतानिया पर सख्त सफरी पाबंदियाँ नाफिज कर देगी। जर्मनी की जानिब से पाबंदियों के नफाज की सूरत में बरतानिया से सिर्फ जर्मन शहरी ही वापसी का सफ़र इख्तियार कर सकेंगे। ऐसे मुसाफिरों को जर्मनी पहुँचने के बाद दो हफ्ते क्वारंटाइन में भी रहना लाजमी होगा। बरतानिया से आने वाले शहरी के पास मनफी रिपोर्ट होने के बावजूद क्वारंटाइन के दौरानिया में कोई कमी नहीं की जाएगी। जर्मन वज़ीर सेहत के तर्जमान के मुताबिक ये कदम बरतानिया के लिए मुश्किल होगा, लेकिन इसके सिवा और कोई चारा नहीं है, क्योंकि इंडियन वायरस से महफूज रहना भी बहुत ज़रूरी है। तर्जमान के मुताबिक इन्फेक्शन की शरह में कमी लाने के मौजूदा अमल को बरकरार रखने के लिए ख़तरनाक वायरस से बचाव भी अहम है, वरना मुस्बत इकदाम भी मनफी होना शुरू हो जाएंगे। यूरोप में बरतानिया वो पहला मुल्क है जिसकी निशानदगी बतौर वायरस के तौर पर की गई है। जर्मनी में ये ख़तरे या रिस्क की सबसे बड़ी कैटेगरी है। इस कैटेगरी में इस वक्त एशिया, अफ्रीका और जनूबी अमेरिका के ग्यारह मुल्क शामिल हैं। ऐसा ख्याल किया गया है कि कोरोना वायरस का इंडियन जो ख़तरनाक वायरस है वो सबसे ज़्यादा ख़तरनाक और तेज़ी से अफजाइश पाने वाला वायरस है। बरतानिया में कोविड नाइन्टीन की वबा फैलाने वाले इंडियन वायरस की तस्दीक साढ़े तीन हज़ार के करीब मरीज़ों में की जा चुकी है। ऐसे मरीज़ों की सबसे ज़्यादा तादाद लंदन के कस्बों में है। लंदन का वेस्ट डिस्ट्रिक्ट भी इस वायरस की किस्म से मुतासिर बताया गया है, जिसकी वजह से जर्मनी ने सफरी पाबंदियाँ नाफिज कर दी हैं। तो ये थी अब तक की अहम तरीन अपडेट जो आप लोगों के साथ शेयर की गई है। उम्मीद करती हूँ कि पसंद आई होगी। फिर मिलती हूँ लेटेस्ट अपडेट में, तब तक आप सब अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Thank you, खुदा हाफिज़।